चलिए जानते हैं आज auxin और जिबरेलिन में अंतर। और इससे पहले हम जानेंगे कि auxin और जिबरेलिन होता क्या है। ये auxin और जिबरेलिन जो है ये पादप hormones होते हैं।
पादप hormones को दो भागों में वर्गीकृत किया गया है। एक होता है वृद्धि प्रवर्धक और दूसरा होता है वृद्धि निरोधक। और जो वृद्धि प्रवर्धक होता है उसमें auxin और जिबरेलिन आते हैं, और जो वृद्धि निरोधक होता है उसमें एब्सिसिक एसिड और एथिलीन और ये सब आते हैं। और ये जो है auxin और जिबरेलिन ये जो है वृद्धि प्रवर्धक है, और इनमें कुछ डिफरेंसेस है और जो आज मैं आपको बताऊंगा। जो auxin होता है ये शीर्ष प्रमुखता में वृद्धि करता है, यानी कि यह किसी पेड़ के ऊपरी भाग को यानी कि शीर्ष को में वृद्धि करता है। और जो जिबरेलिन है ये है इस वृद्धि पर कोई यानी कि शीर्ष की प्रमुखता पर कोई प्रभाव नहीं डालता, यानी कि जो पेड़ के बढ़ने वाला भाग होता है शीर्ष, उस पर यह कोई भी प्रभाव नहीं डालता। और दूसरा है इसकी अधिक सांद्रता से जड़ में वृद्धि निरुद्ध हो जाती है और इससे जड़ की वृद्धि पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। जो auxin होता है किसी पेड़ के जड़ में वृद्धि को निरुद्ध कर देता है, यानी कि होने नहीं देता अगर इसकी सांद्रता अधिक हो जाए। लेकिन जो जिबरेलिन होता है ये किसी पेड़ के जड़ के वृद्धि पर कोई प्रभाव नहीं डालता। और जो auxin होता है इससे पुष्पन को कोई प्रभाव नहीं डालता। पुष्पन यानी कि ये किसी पेड़ में पुष्प के आने की प्रक्रिया पुष्पन कहलाती है और ये पुष्पन पर कोई भी प्रभाव नहीं डालता। लेकिन जो है जिबरेलिन यह बसंतीकृत तथा दीर्घ प्रदीप्तिकाली पौधों में पुष्पन की क्रिया को तेज कर देता है, यानी पुष्प के खिलने की प्रक्रिया को यह जो है तेज कर देता है। और चौथा अंतर है यह बीज के अंकुरण एवं प्रसुप्ति को प्रभावित नहीं करता। बीज के अंकुरण यानी और प्रसुप्ति, अंकुरण यानी किसी बीज की अंकुरित होने की प्रक्रिया और प्रसुप्ति यानी कि बीज के डीएक्टिवेशन की प्रक्रिया को प्रसुप्ति कहते हैं और उस समय को प्रसुप्ति काल कहते हैं। और जो ये auxin होता है प्रसुप्ति को कोई भी प्रभावित नहीं करता। लेकिन जो है जिबरेलिन यह प्रसुप्ति को समाप्त करता है तथा बीज के अंकुरण को तीव्र करता है। जो जिबरेलिन होता है यह प्रसुप्ति को समाप्त करता है, यानी कि डीएक्टिवेशन की प्रक्रिया को निरस्त करता है और बीज को एक्टिवेट करता है अंकुरण के लिए, और ये अंकुरण की प्रक्रिया को तीव्र करता है ताकि बीज जल्दी से पौधे के रूप में कन्वर्ट हो। यह था auxin और जिबरेलिन में अंतर। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। And thanks for watching me. That's all.